दोस्तों आप देख रहे हैं साइकोलॉजी यानी मनोविज्ञान का क्वेश्चन पेपर ई आठ सौ सोलह दो हज़ार बीस का क्वेश्चन पेपर है। इसके अलावा सारे क्वेश्चन पेपर्स हमने डाल दिए हैं, आपको हर सब्जेक्ट का क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा, साइंस, आर्ट्स या फिर कॉमर्स से आप हों, सभी क्वेश्चन पेपर्स आपको मिल जाएंगे। सभी की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। हमारे चैनल की प्लेलिस्ट जो है उसमें भी आप प्लेलिस्ट सेक्शन में भी देख सकते हैं, आपको सब कुछ मिल जाएगा। आप देखना ना भूलें, टॉपर्स की कॉपियाँ, सप्लीमेंट्री एग्जाम की कॉपियाँ, मेन एग्जाम की कॉपियाँ, सारी आंसर्स जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। कोई भी दिक्कत होती है कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप तक हम जो भी आपके डाउट्स हैं उनको क्लियर करेंगे। दोस्तों के साथ शेयर कर दे ताकि उनकी भी मदद हो पाए। बने रहिए इस चैनल के साथ में, आपका फुल सपोर्ट हम करते रहेंगे, आप भी हमारा सपोर्ट करते रहिए। अब पढ़ते हैं इस क्वेश्चंस के जो पेपर के क्वेश्चंस हैं उनको। हिंदी मीडियम वाले आप खुद देखें, इन क्वेश्चन को हिंदी में आराम से पढ़ सकते हैं। इंग्लिश मीडियम वालों के लिए मैं इस क्वेश्चन पेपर को इंग्लिश में पढ़ देता हूँ। तो क्या होगा, अगर हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए पढ़ूंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए हम इंग्लिश मीडियम के लिए पढ़ देते हैं, हिंदी मीडियम वाले आराम से समझ सकते हैं। बीच बीच में जहाँ जरूरत होगी मैं हिंदी वालों के लिए भी बता दूंगा। फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं आपको, तो is the ability to learn, सीखने की योग्यता खालिस्तान है, वो क्या है आपको बतानी है। Group is a collection form of dash, समूह किसका जो सम्मिलित रूप है ये आपको बताना है। इसके बाद में सी है relation between client and therapist is called, जो है आपका सेवार्थी और चिकित्सक के बीच में जो रिश्ता होता है उसको क्या कहलाता है। और डी है आपका the German word gas gestalt means, यानी कि जो आपका जर्मन शब्द गेस्टाल्ट है उसका अर्थ क्या है आपको बताना है। और खाली स्थान is a subjective feeling of not enough space per person, प्रति व्यक्ति की दृष्टि से प्राप्त पर्याप्त स्थान ना होने की आत्मनिष्ठ अनुभूति को क्या कहा जाता है ये आपको बताना है। अब आ जाइए सेकंड क्वेश्चन पे, जहाँ पे आपको कॉलम को मैच करना है। कॉलम ए से कॉलम बी को मैच करना है। दोनों तरफ बिल्कुल बराबर ऑप्शंस दिए गए हैं, कोई भी एक्स्ट्रा ऑप्शन नहीं है, तो आपको केवल इनको अप्रोप्रिएट जो ऑप्शन होते हैं जो सही है उनको आपस में मैच कर देना है, ठीक है। इसके बाद आ जाइए तीसरे क्वेश्चन पे हम बात करते हैं। तो यहाँ पर जो है आपको एक वाक्यों में उत्तर देना है, एक वाक्यों में या फिर एक शब्द में भी दे सकते हैं, जिसका जैसा आंसर बने वैसा आप दे सकते हैं। और हमेशा याद रखें, एग्जामिनर या फिर एग्ज़ाम पेपर में जो इंस्ट्रक्शन होते हैं, अगर तीस शब्दों में आंसर देना है तो तीस से बत्तीस तैंतीस हो सकते हैं, लेकिन तीस का पचास तीस का साठ ना करें, उससे आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है। लिखना उतना ही है जितना आपको बोला जाता है। तो ये मत सोचिए कि आप बहुत ज़्यादा लिखेंगे तो आपके बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। हम जानते हैं, हमने पेपर की कॉपियाँ जांची भी हैं, इसलिए हमें पता है। एग्जामिनर को बहुत फ्रस्ट्रेशन होता है जब वो एक्स्ट्रा पढ़ने लगता है, क्योंकि आप एक्स्ट्रा लिख दोगे उसमें एक एग्जामिनर को पढ़ने में बहुत टाइम लग जाता है, और पढ़ते पढ़ते उसको एक कॉपी चेक करने में कितना टाइम लगेगा आप सोचिए अगर आप एक्स्ट्रा लिखते हैं तो। इसलिए आप हमेशा एक्स्ट्रा ना लिखें, एग्जामिनर बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है और वो आपके मार्क्स भी काट सकता है। तीसरा क्वेश्चन है how many How many are cards in Rorschach in ink blot test. Rorschach जो है इसमें कितने जो है स्याही धब्बा परीक्षण में कितने कार्ड होते हैं ये आपको बताने हैं। उसके बाद which Latin language word creates the word attitude, तो एटीट्यूड जो है लैटिन की किस शब्द से उत्पन्न हुआ है इसको आपको बताना है। मीनिंग ऑफ रिग्रेशन इज, तो इसका आपको अर्थ बताना है कि इसका मतलब क्या होता है। ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर आर, ये क्या होती है ये आपको बताना है। इसके बाद में ई है आपका how many are types of group, मतलब समूह के कितने प्रकार होते हैं ये आपको बताना है। चौथे क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर जो है आपको ऑप्शंस दे रखे हैं, इन ऑप्शंस को आपको भर देना है। देखिए, सतर्क रहने की शक्ति का नाम ही बुद्धि है, यह कथन किसका है? स्काउट का, गाल्टन का, वेल्स का, बिने का। चार ऑप्शन है, इनमें से एक ऑप्शन सही है। दुश्चिं-, दुश्चिंता का लक्षण है, यहाँ पे चार ऑप्शन है, इसको आपको एक फुलफिल करना है। उसके बाद में स है संज्ञात्मक व्यवहार चिकित्सा एक प्रभावोत्पादक उपचार है, इसमें से चार ऑप्शन है, फिर से आपको सेलेक्ट करना है। द संप्रेरण का आशय है, इसके भी चार ऑप्शन है, आपको सेलेक्ट करना है सही ऑप्शन। ई है सामान्य व्यक्ति की ध्वनि श्रवण क्षमता कितनी होती है, ये आपको डीबी में होती है, आपको पता ही है, तो इसमें से आपको बताना है। इंग्लिश वर्जन भी इसका ऐसे ही है, who says intelligence is the power of attention और सिम्टम ऑफ एनेक्सिटी इज, उसके बाद में, अ, कौन cognitive behaviour therapy is effective therapy for किसके लिए होती है, और the term communication refers to, ये आपको बताना है। इनके सभी के ऑप्शंस दे रखे हैं। ई ऑप्शन में sound hearing capacity of average man is कितना होती है, चार ऑप्शन है, इसको सेलेक्ट करना है आपको राइट। पांचवा है write down two factors affecting intelligence, यानी कि बुद्धि को प्रभावित करने वाला जो आपको कारक है वो बताना है। What is intelligence quotient, बुद्धि लब्धि क्या है ये आपको बताना है। डीएलडी के एग्जाम में ये इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आ चुके हैं। मन आपके एमपी के जो डीएलडी एग्जाम होते हैं, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, उसके क्वेश्चन पेपर हमने डाले हैं, तो उसमें आपके बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें से आ चुके हैं। मन चिकित्सा क्या है, what is psychotherapy, और है उपचार की व्यवहार चिकित्सा विधि क्या है, what is behavioural therapy method. सातवां है डिफाइन स्किल। आठवां है write any two skill needed for an effective psychologist. उसके बाद में आठवां क्वेश्चन है write difference between intelligence and knowledge, और ऑप्शन आया था write down characteristics of intelligence, any three आपको बतानी है। नाइन्थ क्वेश्चन है write importance of statistics in education, और ऑप्शन आया था write important rules of statistics, any three आप बता सकते हैं। दसवें क्वेश्चन की बात करें तो write steps of frequency distribution in statistics, और ऑप्शन आया था define mean when it is used. ग्यारहवा क्वेश्चन है write a short note on cooperation and competition. उसके बाद में और ऑप्शन आया है write characteristics of leader and leadership. बारहवें क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आया how it is possible to coping with life challenges, और ऑप्शन आया था what is stress, write its various sources. Thirteen है आपको what is schizophrenia और राइट इट्स सिम्टम्स। और ऑप्शन आया था explain anxiety is a sensation like butterfly in stomach. इसके बाद में आ जाइए चौदहवें क्वेश्चन पे, what is noise pollution, write its types. और ऑप्शन आया था write effects of environmental problem on human behaviour. पंद्रह क्वेश्चन आया था write a short note on advertisement and marketing. और ऑप्शन आया था क्लैरिफाई वर्क मोटिवेशन। सोलहवें क्वेश्चन की बात करें तो explain tree thematic apperception test TET की आपको बात करनी है। और ऑप्शन में आया था clarify concept of gunas qualities जो है आपको बतानी है। उसके बाद में सेवनटीन है define attitude and write its component. और ऑप्शन आया था एक्सप्लेन इंटर ग्रुप कॉन्फ्लिक्ट्स। इसके बाद अठारहवां जो लास्ट क्वेश्चन है ये पूछा गया write psychological characteristics and effect and its effect of poverty. और ऑप्शन आया था clarify role of society in reparation of social problems. Chhattisgarh के क्वेश्चन पेपर भी हमने डाला था, उसमें इसमें से काफ़ी क्वेश्चंस मैच कर रहे थे, उनको भी आप देख सकते हैं। Thank you very much for watching this video. मैंने बता दिया इस वीडियो के लिंक में आपको सब कुछ मिलेगा, कुछ नहीं मिलता तो कमेंट करिए, कोई दिक्कत आती है कमेंट करिए। प्लेलिस्ट देखना कभी ना भूलिए, उसमें बहुत कुछ मिलेगा आपको, हर चीज़ का सोल्यूशन आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। Thank you very much for watching this video till the end.